जे हिंदोस्तों स्वागत थे आपका हमारी यूट्यूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए हाँ पर हिंदी साइथ के बहुत ही महत्वपूर्ण कॉस्चन आंसर तो वीडियो को पूरा अबस्य देखें अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सस्क्राइब करें बेल आइकन दबाएं ओल पर क्लिक करें तक यह वीडियो की जानकारी आपके यहां तक पहुँचे जादा से जादा वीडियो को share करें और वीडियो को like करना न भूलें तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना यह वीडियो आज का अपना यहां से फर्ष्ट कॉस्चन है कॉस्चन नमबर 36 से की पदमाबत किस भासा में लिखा गया है यह आपके लिए बताना है कॉस्चन नमबर 36 का अंसर क्या होगा पदमाबत किस भासा में लिखा गया है बताना है, ब्रेज, अबिदी, मेतली या ब्रांच है, तो question number 36 का आपका जो सही answer है, वहें आपका अबिदी, अबिदी आनि की विकल्प number आपका C, यहाँ पर right answer है, question number 37 आपसे यहाँ पर पूंचा क्या है, पदमाबत के अनुच्येदों का नाम है तो अनुच्येदों का नाम क्या है, पदमाबत के यह बताना है, सर के खंड, कांड या अंके, तो question number 37 का आपका जो सही answer होगा, 37 का क्या होगा सही answer बताना है आपके लिए, महत्तपुन question है, और इसका जो सही answer है, भै आपका यहाँ पर right answer विकल्प number C यानिकी खंड, खंड नाम है, उनका तो विकल्प number C आपका यहाँ पर सही answer होगा, question number 38 क्या पूंचा गया है, तो question number 38 आपका यहाँ पर दिया गया है, देखिए यह question number 38, कि पदमाबत में रतने सेन किसका पिरतीक है, किसका पिरतीक है, रतने सेन, मन, अहिंकार, बुद्धी या हिरदाई, तो question number 38 है, और महत्वण है, सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक अबस्त करते जाएंगे यहाँ पर, और question number 38, 38 का सही answer आपका, जो रतने सेन है, ये पदमाबत में रतने सेन, ये किसकी पिरतीक है, तो आफका सही प्रतिक है सादक का परमसद्ता की सियतान की प्रकृत्ती की तो कॉस्चों नॉम smashed आपका यहाँ पर आंसर 49पा की भिकल्प नंबर सी आपका यहाँ आंसर है परम सत्ता की आपका राइट आंसर यह आपका PGT में पूंचा गया है पदमावज नहीं प्रतिक के परमसत्ता की है कॉस्चिन नमबर चालिस क्या पूंचा गया है देखिए इनमें से कौन सी किर्थी जाइसी की अक्षय कीर्थी के आधार पर रची गई है पदमाबत अखराबत आखरी कलाम या उप्रोक सभी कॉस्चिन नमबर चालिस का अंसर बताना है चार विकल्ब भी आप क्या पर दिये गए हैं और चालिस का जो सही आंसर है बहे बताना है तो बिल्कुल सही आंसर है जाइसी देखिए इनमें से जाइसी की अक्षय किर्थी के आधार पर रची गई है तो बहे कौन सी किर्थी है तो बहे है आपकी परमाबत विकल्ब नमबर एक आपका सही आंसर है पदमाबत PGT परेक्षा 2015 में ये question पूंचा गया था आपका question number 41 क्या पूंचा है पदमाबत को समासोक्ती किसे ने कहा है गड़पती चंद गुपते या माता प्रसाद गुपते या आचाराम चंसुकल या रामकुमार बर्मा तो 41 का सही answer बताना है 41 का सही answer क्या होगा 2021 पूंचा गया question है और आपका यहाँ पर सही answer है क्या है राइट आंसर आचाराम चंसुकल है पदमाबत को समासोक्ती जो है किसने कहा है तो रामचंसुकल आपका राइट आंसर यहाँ पर है question number 42 यहाँ पर दिया गया है question number 42 क्या पूंचा गया है तो यहाँ पर देख लीजे question number 42 यह है question number 42 का अंसर बताना है यह पंती जो है किस ग्रंते से ली गई है तो आपका यहाँ पर सही answer होगा 2018 में L.T. ग्रेट में question पूंचा था और पदमाबत आपका यहाँ पर सही answer है पदमाबत से यह पंती ली गई है question number 43 का पूंचा क्या है आप से यहाँ पर कि निमने लिखित में से किस कभी ने सिर्फ अबदी भासा में ही रचिना की है देखे इन्हों ने जो हैं जो रचिना की हैं सिर्फ अबदी भासा में ही की है कभीर तुलसी सूरदास या जाईसी तो question number 43 का answer बताना है दी राइट आंसर होगा चित्रावली किस की रचिना है चित्रावली देखे यह जो चित्रावली आप से पूंचा है यह चित्रावली रचिना किस की है उस्मान या कासिम साहे सेख नभी या नूर मुहम्मद तो question number 44 का सही answer बताईए महत्तुपुन question है और चित्रावली की रचिना कार उस्मान और उन्हों ने इसकी जो रचिना की थी 1613 इसवी में की थी और यह जो है गाजी पुर की नवासी थी कहां की नवासी थे गाजी पुर की कौन उस्मान question number आप से 45 क्या पूंचा गया है question number 45 हिंदू मकपर पाउन राक्यों का जो बहुतो हिंदू भाक्यों एह उक्ती किस रचिना और रचिनकार से संबंदित है देखी रचिना और रचिनकार से संबंदित तो नूर मुहम्मद इंद्राबती या उस्मान चित्राबली नूर मुहम्मद अनुराग बांसरी कासिम साय अंस जवाहिर तो किस रचिना और रचिनकार से संबंदित है आपकी उक्ती है तो कॉस्चिन नूर मुहम्मद अनुराग बांसरी आपका यहाँ पर जो सी है वह राइट आंसर यहाँ पर होगा question number आपका यहाँ पर फेंतालिस क्या दिया गया है तो अधे देख लेते हैं question number चालिस देखे question number चालिस आपसे पूंचा है हिंदी भासाम रचना करने पर किस सूपी कभी को मुसल्मानों का उपालंब सुनने को मिला था तो भै कौन से सूपी कभी हैं जिनको हिंदी भासना में रचना करने पर इनको मुसल्मानों का उपालंब सुनने को मिला था जाएसी सेक नभी उस्मान या नूर मुहम्मद को तो question number 40 का answer बताना है महत्वण question है यह आपकी जो question है किसी ना किसी अक्जाम में जरूर पूंचे गए यह आपकी महत्वण question है तो आपका यहाँ पर 46 का सही answer है विकल्प नंबर D आनिकी नूर मुहम्मद नूर मुहम्मद आपका यहाँ पर सही answer है बिल्कुल सही नूर मुहम्मद आपका right answer यहाँ पर question number आपका 47 यहाँ पर पूंचा क्या है सूपी काव परंपरा का परंपरा एक ग्रंथ है इंद्रावती इसकी रचनाकार कौन है तो सूपी काव परंपरा का एक ग्रंथ है इंद्रावती और इसके जो मतलब रचनाकार है जायसी है मंजने कासिमसा है नूर मुहम्मद है तो 47 का आपका जो सही answer होगा बहुत क्या होगा 47 का right answer तो बिल्कुल सही 47 का आपका D right answer है नूर मुहम्मद नूर मुहम्मद आपका यहाँ पर सही answer है विकल्प number D आपका right answer होगा D आपका right answer है अंगला question क्या पूंचा क्या है तो यहाँ पर देखिए राम भक्ति काब से संबंदित यहाँ पर अंगला question पूंचा क्या है आपसे कि स्वामी अग्रदास किस धारा का बिधारा की कभी है तो question number है आपका first है यहाँ पर राम भक्ति का बिधारा संबंदित महत्वण question पूंचा गया है स्वामी अग्रदास किस का बिधारा की कभी है तो आपके यहाँ पर जो सही answer है question number है एक और इसका सही answer है जा है right answer तो आपके हाँ पर सही answer होगा विकल्प number आपका C यानकी राम भक्ति का बिधारा राम भक्ति का बिधारा आपके यहाँ पर सही answer है विकल्प number आपका C यहाँ पर right answer है 2015 में प्रवक्त परिक्षा में एक question आपका पूंचा गया था question number 2 पूंचा है गोस्वामी जी के पिता का नाम था तो यहाँ पर आपके लिए बताना है PGT में एक question आपका 2011 पूंचा गया कि गोस्वामी जी के पिता का नाम था गंगा राम या दियुता दीन या आत्मा राम या इन्मेसी कोई नहीं तो question number 2 का आपका जो सही answer है वह आपके यहाँ पर question number 2 का विकल्प number B यानिकी आत्मा राम आपके यहाँ पर सही answer है आत्मा राम right answer question number 3 क्या पूंचा है गोदलिये हुलसी फ्रे तुलसी सो सत्थोई यह पंती इन्मेसी किस कभी की प्राण चंद चौहन रोत्तमदास नाबादास यह रही question number 3 पूंचा है question है और इसका जो सही answer होगा question number 3 का भै है आपका यहाँ पर right answer गोदलिये हुलसी फ्रे तुलसी सो सुत्थोई पंती है किसकी रहीम विकल्प number आपका D यहाँ पर right answer question number 4 क्या पूंचा गया है question number 4 आपका यहाँ पर question number 5 तुलसी की भक्ती का सुरूप क्या था दास से था बास सले था सक्क या मात्र question number 5 का answer बताना है मात्वण question यहाँ पर पूंचा गया है आपसे 4 विकल्प भी आपकी यहाँ पर दिये गए है 2011 में TGT में पूंचा गया question है तुलसी की भक्ती का सुरूप जो था बहे था दास से कौन सा था दास से आपका यहाँ पर विकल्प number 1 यहाँ पर right answer है question number आपका यहाँ पर 6 पूंचा है अविदी भासा के सर्वादिक लोगप्रिय महाका आपका बिकारना answer यह question कई बार एक्जाम में पूंचा जा चुका question है अविदी भासा के सर्वादिक लोगप्रिय महाका बिका नाम है आपका रामचरित मानस कौन सा है रामचरित मानस विकल्प number D आपका right answer है देखिए अविदी भासा का साथ क्या पूंचा है रामचरित मानस किस भासा में लिखी गई है राजिस्थानी में आविदी में भोजपुरी में एबरेज भासा में question number 7 है और साथ का right answer आपका क्या होगा रामचरित मानस से जो है आपके लिए बताना है किस भासा में लिखी गई है तो बिलकुल सही से बाल कंड़, अयुद्धा कंड़, अरंड कंड़, किसकिंदा कंड़, सुंदर कंड़, लंका कंड़ और उत्तर कंड़ इसमें साथ कंड़ है question number आपका यहां पर आठ क्या पूंचा गया है रामकथा पर आधारत तुलसी दास की महाकाब्य का नाम क्या है भारत मिलाप य यहां पर रामचरित मानस, यह रामकता पर आधारत तुलसी दास की महाकाब्य का नाम है क्या है रामचरित मानस आपका सही आंसर है रामचरित मानस की जो भासा है यह अब भी आपने यहां पर पढ़ाता कि अब दी भासा है यह question डबल हो चुका है तो विकल्प नमबर एक आपका यहां पर सही आंसर होगा यह आपका महत्तुपन कॉस्चन है पूँचा गया question है पिछली पर इक्छाओ में question number 12 आप से क्या question number 10 है अपने यहां पर तो question number 10 पूँचा है गोस्वामी तुलसी दास ने रामचरित मानस की रचना किस संबत में किये देखे संबत में आपके लिए बताना है तो किस संबत में की थी गोस्वामी तुलसी दास जी ने रामचरित मानस की रचना चार विकल्प दिये गए हैं और आपके हैं आप जो सही answer है Question number 10 का विकल्प नंबर एक right answer है समबब 1631 आप के आप siya पर सही answer होगा विकल्प नंबर एक right answer Question number 11 लिया है रामचरित मानस में कुल कितने कांड ने हैं अब भी बताया थे हैं यहां पर कितने कांड हैं बताएं 15 हैं 7 हैं 10 हैं या 8 हैं तो question number 11 का सही answer बताना है रामचरित मानस में कुल कितने कांड हैं तो question number 11 का right answer होगा विकल्प number C यानिकी 7 कांड हैं कितने कांड हैं 7 कांड हैं बिल्कुल चाहिए यह आपका यहाँ पर फिर सी question डबल हो गया राम चरित मानस में कितने कांड ने तो 7 कांड आपका राइट आइटांसर है राम चरित मानस में यлекनल पूंचा है Q.13 R.19 में बीभत्च रसका प्रियोग किन कांडों में मिलता है कांड बताना है कांड से कांड है PGT में ए 2025 में एक Q.13 पूंचा गया था तो इस रस का प्रियोग किन कांड़ों मिलता है तो question number 13 का सही answer आप बताईए भत्तपुन question है और इसका सही answer होगा 13 का अरंड कांड और लंका कांड आपके हैं पर सही answer है विकल्प number 1 आपके हैं पर सही answer होगा question number आपके हैं पर 14 क्या पूँचा क्या है कि इनमेय से कौन सा महाकाब बे अबदी में लिखा गया है तो प्रिय प्रवास, साकित, रामचरित मानस या रामचंद्रिका Q14 का सही आंसर है आपका यहाँ पर क्या है राइट आंसर इनमेय से कौन सा महाकाब बे अबदी में लिखा गया है अबदी में प्रिय प्रबास रामचरित मानस साकेत या रामचंद्रिका तो आपका यहाँ पर सही आंसर है यहाँ पर रामचरित मानस आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा रामचरित मानस जो है अबदी में लिखा गया है और यह क्या है महाकाब्ब्ध है बिल्कुल सई विकल्प नमबर आपका यहाँ पर C right answer है और आपका यहाँ पर जो कौस्च नमबर 15 आपका यहाँ रहा की यहाँ पर देख लेते हैं यहाँ पर देख लेते हैं यह आपका की अरत ना धरम ना काम रूची गती ना चहूँ निर्बान जनम जनम रती राम पद एह बरदानू ना आन राम चरित मानस में एह आकांचा निमलिकत में से किसकी है भरत सुग्रीव सबरी या हनुमान तो यह आकांचा है और किसकी है यह आकांचा राम चरित मानस में एह आकांचा निमलिकत में से किसकी है तो आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नमबर एक भरत आपका यहां पर राइट आंसर होगा यह आपका जी आई सी परवक्त परिक्षा 2015 में यह कौस्चन पूंचा गया था तो विकल्प नमबर एक आपका राइट आंसर यहां पर है अबिदी और ब्रेजवासा दोनों में रचना करने वाली कभी कौन हैं सूर्दास हैं घनानंद तुलसीदास या उपरोक सभी कौस्चन नमबर 16 है महत्तपूंड कौस्चन हैं आपका यहां पर क्या होगा राइट आंसर चार विकल्प देगा हैं अबिदी और ब्रेजवासा दोनों में रचना करने वाली कभी पूंचा है तो आपका यहां प रखना हिंदी का जाती कभी किसको कहा जाता है गोस्वमी तुलसीदास जी को कॉस्चन आपका यहां पर 17 है पूंचा गया है कि निमने लिकत में से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है रामचंद्रिका गीता वली कभीता वली या बिनयपत्रिका तो कॉस्चन नमबर इहां पर 17 है और 17 का सही आंसर आपके जो होगा और क्या होगा यहां पर आपके लिए tuvordan सी इन की रचना नहीं है पूंचा है तो आपका रामचंद्रीका राइट आँसर होगा कॉस्चन नमबर आपका यहां पर 18 पूंचा है इन में से कौन सी रचना जो है तुलसिदास की नहीं है यहाँ पर भी आप से पूछा है तो बताइए रामचरित मानस गीता वली कविता वली साकेत तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर यह आपका जो question है यह पूछा गया question है कब पूछा गया था है 2011 में तो क्या है इसका सही आंसर बिल्कुल सही आपका यहां पर राइट आंसर विकल्प नमबर D साकेत आपका राइट आंसर है भक्तिकाल के किस कभी को जातिय कभी कहा जाता है अब भी बताया था जातिय कभी जो कहा जाता है सूर्दास नावदास तुलसिदास नंददास तो 19 का आपका सही आंसर है जाती है कभी कहा जाता है, किसको कहा जाता है, तुलसी दास आपका, यहाँ पर right answer है, बिलकुल सही, तुलसी दास आपका सही answer, पैरा के संदीपनी किसकी रचना है, यह आपके लिए question number 20 में बताना है, और 20 का आपका जो सही answer है, वह कमेंट में जल्ली से बता दिये, तुलसी जास आपका सही आंसर है तो इस परकार अपनी हाँ पर बहुत ही मात्वपोन कॉस्चिन कंप्लीट हुए क्या सा लगा ये वीडियो आप कमेंट में जरू बताएं अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें वेल आइकन दवाएं और पर क्लि आप बहुत है।